हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल पर जिसका नाम है Legal Pedagogy. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं computer awareness से जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को। अब इस सीरीज़ को कंटिन्यू रखा जाएगा, जैसे कि बाकी current affairs, static GK, maths की सीरीज़ को हम कंटिन्यू रख रहे हैं, जिससे कि एग्जाम होने से पहले पहले तक आप मैक्सिमम से मैक्सिमम क्वेश्चंस कवर कर लें। तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है, कनेक्शन और a link to other documents और web pages that contain related information is called. तो दोस्तों आपने देखा होगा ऐसे एक हाइपर लिंक आपको कई बार डॉक्यूमेंट्स में दिखता होगा या कुछ वेब पेजेस में दिखता होगा। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो वो आपको दूसरे वेब पेजेस पर या दूसरे डॉक्यूमेंट्स पर ले जाता है, है ना। तो इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं हाइपर लिंक। तो ये बात याद रखिएगा। अगला है portable computer also known as laptop computer weighing between four and ten pounds is called. तो दोस्तों एक पोर्टेबल कंप्यूटर होता है जिसको हम लैपटॉप कंप्यूटर भी कहते हैं, ठीक है, ये अलग है लैपटॉप से। तो ये इसका जो वेट होता है वो दस से चार पाउंड्स के बीच में होता है। इसको कहते क्या हैं? इसको कहते हैं दोस्तों नोटबुक कंप्यूटर। अगला है the main circuit board of the system unit is. दोस्तों मदरबोर्ड जो है वो मेन सर्किट बोर्ड है एक कंप्यूटर का। मतलब आप जैसे मान लो, जैसे हमारी बॉडी में हार्ट है, ठीक है, आप इसको हार्ट ऑफ द कंप्यूटर भी कह सकते हो, क्योंकि हार्ट से ही जुड़ी हुई आर्टरीज होती हैं, वेन्स होती हैं, वही ब्लड ब्लड सप्लाई करती हैं अलग अलग ऑर्गन्स को। अगर वो सप्लाई ना करें तो कुछ बात ही ना बने पूरी बॉडी में। तो वैसे ही ये मदरबोर्ड होता है, इसमें ही सारी चीज़ें रैम वैम फलाना ढिमका जो भी चीज़ें होती हैं वो सब इसमें एम्बेड की जाती हैं, इसमें लगाई जाती हैं, ठीक है। और ये पूरे फिर कंप्यूटर को पावर देता है, सारी चीज़ें यही देता है। मदरबोर्ड मेन सर्किट बोर्ड होता है सिस्टम का। अगला है manipulating data to create information is known as. दोस्तों एक डेटा को मैनिपुलेट करके इंफॉर्मेशन जो क्रिएट करता है कंप्यूटर, उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं प्रोसेसिंग। देखा होगा ना, we are processing data. Processing का मतलब क्या है कि वो डेटा को इस हिसाब से मैनिपुलेट कर रहा है जिससे कि एक इंफॉर्मेशन क्रिएट की जा सके। अगला है व्हाट इज आउटपुट. तो दोस्तों आउटपुट वो चीज़ होती है जो प्रोसेसर एक यूजर को देता है, ठीक है, उसको आउटपुट कहते हैं। जैसे इनपुट क्या हुआ, कीबोर्ड या माउस से आप कुछ कंप्यूटर को देते हो, टाइप करते हो तो इनपुट करते हो, कुछ चीज़ें कंप्यूटर को देते हो, प्रोसेसर को देते हो, वो उसके बदले, जैसे स्पीकर क्या हुआ, आउटपुट डिवाइस हुआ, वो आपको कुछ उसके बदले देता है। तो वो क्या है, आउटपुट क्या है? आउटपुट वो चीज़ है जो प्रोसेसर सिस्टम यूजर को देता है।
अगला है a repair for a known software bug usually available at no charge on the internet is called. तो दोस्तों पैच नाम से एक चीज़ होती है, अगर आपके सॉफ्टवेयर बग आ जाए, सॉफ्टवेयर एरर आ जाए, तो इंटरनेट में वो फ्रीली अवेलेबल होता है, पैच का इस्तेमाल करके आप उसको रिपेयर कर सकते हैं। अगला है when the margins on both the sides are straight and equal then there is dash in the document. तो दोस्तों जब मार्जिन्स दोनों ही साइड पर सेम होते हैं किसी डॉक्यूमेंट में और स्ट्रेट होते हैं और इक्वल होते हैं तो उसको क्या बोला जाता है? उसको बोला जाता है फुल जस्टिफिकेशन। मार्जिन्स मतलब ये अगर डॉक्यूमेंट है तो इसके मार्जिन्स एकदम स्ट्रेट हों और एकदम इक्वल हों, ठीक है, तो क्या बोला जाता है इसको? Full justification. अगला है the primary goal of a computer is to turn data into. दोस्तों कंप्यूटर का प्राइमरी गोल होता है कि डेटा को किसमें कन्वर्ट करना, डेटा को इंफॉर्मेशन में कन्वर्ट करना, ठीक है, ये बात आप याद रखिएगा। एक्चुअली हम लोगों के साथ हुआ क्या है कि जब फेसबुक आया, मतलब मैं अपनी जनरेशन की बात करूं तो जब फेसबुक आया तो सभी के जो प्रेमी प्रेमिका थे वो भी फेसबुक पे थे, तो हम लोगों ने उसका इस्तेमाल किया कंप्यूटर का, फेसबुक का, उनसे बात करने में। अगर उस समय पर थोड़ा और जाके डेप्थ में समझ लिया होता कंप्यूटर का तो आज दिक्कत ना हो रही होती। अगला है what is the main folder on a storage device called. दोस्तों जो सबसे मेन फोल्डर होता है किसी भी स्टोरेज डिवाइस में उसको कहते हैं रूट डायरेक्टरी। तो ये बात भी आपको याद रखकर जानी है। अगला है computer dash is whatever is type, submitted और transmitted to a computer system. तो दोस्तों कंप्यूटर, कंप्यूटर इनपुट क्या होता है? वो चीज़ होती है जो हम कंप्यूटर में टाइप कर कर, सबमिट कर कर या ट्रांसमिट करते हैं, ठीक, ठीक है। जो भी चीज़ें आप कंप्यूटर में डालते हो वो इनपुट कहलाया जाता है, ठीक है। अगला है whenever you have to give space between two words, तो आप कौन सी की प्रेस करते हो? जब भी आपको दो शब्दों के बीच में गैप देना होता है तो आप कौन सी की इस्तेमाल करते हो? Space bar. अगला है सेकेंडरी स्टोरेज का क्या इनमें से फीचर है? तो सेकेंडरी स्टोरेज का फीचर है दोस्तों कि उसको कभी भी कांस्टेंट पावर की ज़रूरत नहीं पड़ती है, that is option D. तीन प्रकार की सेकेंडरी स्टोरेज होती है, magnetic media, optical media, flash memory. ये तीनों ही क्या है? सेकेंडरी स्टोरेज हैं।
अगला है the first computers were programmed using which language. तो दोस्तों सबसे पहली बार जब कंप्यूटर बने थे तो उसमें मशीन लैंग्वेज का इस्तेमाल किया गया था, ठीक है। तब ये एच टी एम एल और ये सब नहीं थे, तब मशीन लैंग्वेज का इस्तेमाल किया गया था, उसी के थ्रू प्रोग्राम किया गया था कंप्यूटर्स को। अगला है कि इंटरनेट आपको क्या अलाउ करती है। एक तो आपको इंटरनेट ये अलाउ करता है कि आप वेब पेजेस देख सकें, गूगल हो याहू, वेब पेजेस इन्हीं को ही कहते हैं। दूसरा कि आपको वो सारे ही सर्वर जो हैं विश्व में उससे कनेक्ट करता है, ये बात बिल्कुल सही है। आपको ईमेल भेजने देता है, ईमेल आपके पास आ जाते हैं, वो भी अलाउ करता है। तो इसका आंसर है ऑल ऑफ द अबव. अगला है dash file format is a method to encode pictures on a computer. तो जब आपको पिक्चर्स कंप्यूटर पे इनकोड करनी होती है तो किस फाइल फॉर्मेट में वो होती हैं? जेपीईजी, आपने सुना होगा ये पिक्चर्स के लिए जेपीईजी यूज होता है, ठीक है। तो आपको कंप्यूटर्स में क्या है, ये एमसीक्यू की सीरीज है, आप सारी ये देख जाओ, ठीक है। स्टैटिक जीके की सारी प्लेलिस्ट पूरी देख जाओ, कंप्यूटर से साथ साथ करंट अफेयर की भी देख जाओ, पॉलिटी की भी देख जाओ। आपको इतने सारे क्वेश्चन यहीं से मिल जाएंगे इसी चैनल पे कि रिवीजन हो जाएगा आपका पूरा ही। An error is also known as, तो कोई एरर आता है तो उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं बग आ गया है, ठीक है। क्या आ गया है? बग आ गया, एक एरर आ गया है। अगला है a keyboard is this kind of device. Keyboard क्या है? एक इनपुट डिवाइस है, क्योंकि हम टाइप करते हैं टक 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 टक, तो कंप्यूटर को वो डेटा हम देते हैं एक तरीके से, तो हम इनपुट करते हैं। स्पीकर क्या है? स्पीकर आउट आउटपुट डिवाइस है, ठीक है। मॉनिटर क्या है? मॉनिटर हमें स्क्रीन पे दिखाता है चीज़ें, ठीक है, तो वो भी आउटपुट हुआ। अगला है which part of the computer helps in storing information. तो दोस्तों डिस्क ड्राइव हेल्प करता है इंफॉर्मेशन स्टोर करने के लिए, ये बात भी आपको याद रखनी है। अगला है what menu is selected to print. Print करने के लिए कौन सा मेन्यू आपको सेलेक्ट करना होता है? तो दोस्तों फाइल के ऑप्शन में आप जाते हो, फिर फाइल के ऑप्शन में प्रिंट का ऑप्शन आपको मिल जाता है। अगला है विंडोज़ 95, विंडोज़ 98, ये किस प्रकार की चीज़ें हैं? तो दोस्तों ये क्या है एक्चुअली, ये ऑपरेटिंग सिस्टम्स कहते हैं इन्हें, ये ऑपरेटिंग सिस्टम है, ओके। और प्रोसेसर क्या होता है? प्रोसेसर एक इलेक्ट्रॉनिक सर्किट होता है जो सारी ही कैलकुलेशंस परफॉर्म करता है जो कि ज़रूरत होती है कंप्यूटर को रन करने के लिए, ठीक है, वो प्रोसेसर होता है। मॉडेम क्या होता है? आपने इंटरनेट का भी देखा होगा, मॉडेम लगा होता है। तो मॉडेम वो डिवाइस है जो कंप्यूटर को डेटा देने के लिए या डेटा लेने के लिए मदद करता है। उसको एक तार से जोड़ दिया जाता है मॉडेम को कंप्यूटर के साथ, और उससे फिर डेटा ट्रांसमिट होता रहता है। तो ये क्या है? विंडोज़ 98, 95 एक प्रकार के ऑपरेटिंग सिस्टम। तो दोस्तों ये थे computer awareness की पहली वीडियो के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, ये प्लेलिस्ट कंटिन्यू करने के लिए हमें मोटिवेशन मिलेगा। Thank you so much. Har Har Mahadev, Radhe Radhe.